मैं आज दिखाऊंगा एक 2 pin socket और एक switch का कनेक्शन कैसे होता है। तो चलिए पहले कनेक्शन कर लेते हैं। ये मैंने एक छोटा सा वायर काट के रखा है। इसको हम ये जो 2 pin socket के नीचे के टर्मिनल है वहाँ पे लगाएंगे और दूसरे एंड को switch के नीचे वाले टर्मिनल पे लगा देंगे। अब इसका मेन लाइन को हम लगाएंगे। जो ब्लैक वाला वायर है वो 2 pin socket के जो ऊपर वाला टर्मिनल है वहाँ पे लगा देंगे और जो रेड वाला है वो switch के जो ऊपर वाला टर्मिनल है वहाँ पे लगा देंगे। तो चलिए अब हम इस टू पिन टॉप को इस 2 pin socket में लगा देते हैं और switch को ऑन करते हैं। तो देखिए बोर्ड चालू हो गया।